नमस्कार, आप देख रहे हैं VKB डिजिटल और मैं हूं काजल। उन्नीस दिसंबर से शुरू होने जा रहे शीतकालीन अधिवेशन के सुरक्षा इंतजामों का जायजा लेने के लिए आज नागपुर के पुलिस आयुक्त Amitesh Kumar जीरो माइल स्थित टी पॉइंट पर पहुंचे। इस दौरान Amitesh Kumar ने बंदोबस्त में तैनात पुलिस अधिकारियों से बातचीत कर तैयारियों की समीक्षा की। टेकड़ी सीताबर्डी का टी पॉइंट चार प्रमुख मोर्चा पॉइंट्स में से एक है और अधिवेशन के दौरान यहां आंदोलनकारियों का काफी जमावड़ा भी होता है। शहर के विभिन्न इलाकों में आने वाले अधिकांश मोर्चे इसी टी पॉइंट पर आकर रुकते हैं। कभी-कभी यहाँ तनाव की स्थिति भी बन जाती है। वैसे भी गोवारी आंदोलन के बाद नागपुर पुलिस इस टी पॉइंट को लेकर कई ज्यादा सतर्क रहती है और हमेशा की तरह इस बार भी यहाँ सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। इन्हीं सुरक्षा इंतजामों का मुआयना करने के लिए आज नागपुर पुलिस आयुक्त Amitesh Kumar zero mile freedom park स्थित मोर्चा पॉइंट पर पहुंचे। मीडिया से बातचीत करते हुए Amitesh Kumar ने एक बार फिर भरोसा दिलाया कि वो सुरक्षा इंतजामों में किसी भी तरह की भी लापरवाही नहीं होने देंगे।
नहीं, ये दो साल के बाद असेंबली सेशन हो रहा है। मोर्चा का जो अभी तक एप्लीकेशंस आए हैं, करीब करीब पचहत्तर मोर्चाज इस काल में निकलने वाले हैं। उनकी स्टॉपिंग पॉइंट, उनकी स्टार्टिंग पॉइंट, ये सब की नियोजन एक बड़ी बंदोबस्त का एक बड़ा पार्ट है। उसका आज सर्वे करने हमने आए थे। बंदोबस्त लगाई गई है, सभी प्रकार की उपाय योजना की जा रही है। मोर्चा के आयोजकों से हमारे डेडिकेटेड टीम्स ऑलरेडी चर्चा कर रहे हैं। हमें विश्वास है किसी प्रकार की आपत्तिजनक घटना नहीं होगी, लेकिन अगर कोई कायदा सुव्यवस्था का प्रश्न निर्माण हुआ तो उसको हैंडल करने के लिए हम पूरी तरीके से सुसज्ज हैं।
शीतकालीन अधिवेशन के बंदोबस्त में तैनात इन पुलिस कर्मियों को काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, खासकर महिला पुलिस कर्मियों को। लेकिन पुलिस आयुक्त ने इस समस्या का हल भी ढूंढ निकाला है। Amitesh Kumar ने बताया कि नागपुर पुलिस ने मेट्रो से बातचीत कर महिला पुलिस कर्मियों के लिए टॉयलेट एवं अन्य सुविधाओं के इंतजाम की बात की थी, जिसे मेट्रो प्रशासन ने मंजूर कर लिया है।
महिला पुलिस के टॉयलेट और बाकी फैसिलिटीज़ के लिए मेट्रो की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनसे हम टाई अप किए हैं और उनकी फैसिलिटीज़ को यूज़ की जा रही है। उनके वेलफेयर के लिए हम विशेष ध्यान रख रहे हैं।